Welcome to Study Watch. I want something in a cage. मुझे कुछ पिंजरे में चाहिए, यानी मैं कुछ ऐसी चीज़ चाहता हूँ जो पिंजरे में हो। I want, मैं चाहता हूँ, समथिंग कुछ, इन अ केज पिंजरे में, मैं कुछ पिंजरे में चाहता हूँ। ठीक है, ये कहानी ncert के Class 7 की इंग्लिश की सप्लीमेंट्री की बुक an alien hand का ये चैप्टर नंबर 6 है। इसके पहले की वीडियो जैसे chapter number 5 Golu grows a nose, उसकी वीडियो और उसके पहले के चैप्टर्स की वीडियो बना दी गई है, उसे आप देख सकते हैं। ठीक है, तो I want something in a cage के बारे में चलिए थोड़ी सी जान लेते हैं, इसकी समरी के बारे में। फिर उसके बाद लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करेंगे, हर एक शब्द की मीनिंग बताती हुई उसके एक्सप्लेनेशन करेंगे। तो ये I want something in a cage mister Purcell नाम के एक आदमी की कहानी है जिसके पास एक पेट शॉप है, जो एक पेट शॉप चलाते हैं। पेट शॉप का मतलब है जहाँ पर पशु पक्षियों को बेचा जाता है, उसे पेट शॉप कहते हैं। वो एक पेट शॉप चलाते हैं। तो उनके दुकान में एक बार एक अजीब सी घटना होती है। एक आदमी आता है और वो दो पक्षी खरीदता है और उन्हें वो आज़ाद कर देता है, उन्हें वो हवा में उड़ा देता है। इस व्यवहार से उस कस्टमर के मिस्टर पर्सल बहुत परेशानी में पड़ जाते हैं। उन्हें लगता है ये अजीब सी हरकत क्या थी, क्या उनके दुकान में कोई भूत प्रेत है क्या जिसने ऐसा किया। तो इसी के आसपास ये सारी कहानी घूमती नज़र आती है, ये सारी चीज़ें कैसी होती हैं। तो चलिए थोड़ा सा और हिंदी में समझ लेते हैं पूरी कहानी को, फिर line by line English explanation करेंगे। ठीक, तो मिस्टर पर्सल एक पेट शॉप चलाते हैं। ठीक, एक दिन वहाँ एक अजीब सा आदमी आता है, वो दो फाख्ता खरीदता है, फाख्ता जिसे हम डव कहते हैं। ठीक है, वो फाख्ता खरीदता है और दुकान से निकलने के बाद तुरंत ही बाद वो उसे आज़ाद कर देता है, उसे हवा में उड़ा देता है। इस अजीब से व्यवहार से मिस्टर पर्सल बहुत परेशान हो जाते हैं। वो सोचते हैं कि आखिर ये हुआ क्या, ठीक, क्या मेरी दुकान में कोई भूत प्रेत था जो आया और वो ऐसा कर गया, क्योंकि कोई चीज़ कोई क्यों खरीदता है, उसे पालने के लिए खरीदता है, उसे रखने के लिए, लेकिन इसने तो उसे आज़ाद कर दिया। मिस्टर पर्सल की दुकान में हर तरह के पशु पक्षी थे, वहाँ पर हर तरह के पशु पक्षी बेचे जाते थे। उनके सेल्फ पर बहुत सारे ढेर सारे पिंजरे थे। मिस्टर पर्सल अपने आप को एक प्रोफेशनल आदमी मानते थे। दुकान में उनके हमेशा शोर रहता था और ये जो शोर होता था वो उन जानवरों से, उन पक्षियों से होता था जो वहाँ पिंजरों में बंद रहते थे। और उनकी दुकान में हमेशा एक अजीब सी चहल पहल रहती थी, एक जानवरों की, उनकी आवाज़ों की। ऐसा लगता था कि यहाँ जीव है, यहाँ प्राणी है, लेकिन थोड़ा सा एक बेबसी सी उनकी दुकान में हमेशा महसूस होती थी, ठीक, उन जानवरों की वजह से। ठीक, पिंजरों में जो बंद जीवन था, जो ज़िंदगियाँ बंद थीं, जो प्राणी बंद थे, उससे ना ही मिस्टर पर्सल को कोई परेशानी होती थी, ना ही उनके जो ग्राहक आते थे उन्हें कोई परेशानी होती थी। वो जो कस्टमर आते थे उनकी दुकान पर, वो जानवरों की तारीफ़ करते थे और उन्हें वो बहुत सुंदर बताते थे, कहते थे बड़े अच्छे लग रहे हैं ये। ठीक, मिस्टर पर्सल अपनी दुकान में जो उनके जानवर और पशु पक्षी थे उनकी अच्छाई के, उनकी भलाई के बारे में भी बात करते थे, उनके बारे में चिंता भी जताते थे। वो मछली दाना और पक्षियों का खाना यानी पक्षियों का दाना बेचते थे और बीमार कैनरियों जो एक एक तरह का ये पक्षी होता है, जो पक्षी बीमार होते हैं उनके लिए वो दवा इलाज भी बताते रहते थे। ठीक, वह एक बड़ा सा चश्मा पहनते थे जिससे उनकी आँखें और बड़ी लगती थी और इसी के कारण जो ये लेखक है इस कहानी का, वो उन्हें एक बुद्धिमान उल्लू की तरह कहता है। ठीक, उनके सिर्फ उनके इस चश्मे की वजह से। ठीक है, और जो दुकान का जो शोर है मिस्टर पर्सल को उससे कोई परेशानी नहीं होती। मिस्टर पर्सल को उसमें इतनी जो चिल्लपो मची रहती है उनकी दुकान में जानवरों द्वारा, उससे उन्हें कोई परेशानी नहीं होती। उन्हीं के बगल में एक घड़ी भी है जहाँ वो बैठते हैं, उसकी टिक टिक जैसे करती है जिससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता उनको। जैसे अगर हम लोगों के पास भी अगर घड़ी हो और वो टिक टिक करे तो हम लोगों को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम उसके आदी हो जाते हैं। इसी तरह मिस्टर पर्सल भी अपनी घड़ी की ही तरह, उनके पास भी घड़ी थी, उन अपनी घड़ी की ही तरह उन जानवरों की आवाज़ों से भी उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। ठीक, जो कोई भी आता था उनसे कोई पेट खरीदने, वो उनको, वो भी उन सारे शोर शराबों को नज़रअंदाज कर देता था, उसको भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। यानी जो कस्टमर उनके दुकान पर आते थे उससे भी उन्हें कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता था। लेकिन एक व्यक्ति आता है जो दो फाख्ता खरीदता है, ठीक है, और वो उन्हें आज़ाद कर देता है। उसको लगता है कि यहाँ पर जो दुकान है यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मायूसी भरा माहौल है, यहाँ पर लोग, ये जानवर जो है वो कैद में हैं, उसी कस्टमर को लगता है और दूसरे कस्टमर्स को ऐसा फील नहीं होता था। ठीक है, तो वो दुकान के मालिक से पूछता है कि क्या इस तरह का जो शोर शराबा है आपकी दुकान में, इससे आपको कोई परेशानी नहीं होती? ठीक, वो जो आदमी आया था उनके कस्टमर, जो उनका कस्टमर था जिसने पशु दोनों फाख्ता को आज़ाद कर दिया था, उस वो थोड़ा सा अगर उसके गेटअप के बारे में बात कर लें तो उसने चमकीले जूते पहने थे, उसका जो सूट था वो थोड़ा सस्ता था, ठीक है, उसके कपड़े फिट नहीं थे लेकिन वो नए ही किस्म के कपड़े लग रहे थे, वो कपड़े नए लग रहे थे लेकिन फिटिंग के नहीं थे। उसके बाल जो थे वो बहुत छोटे थे और उसकी जो आँखें थीं वो बहुत अस्थिर थीं, वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब थीं, वो बार बार इधर उधर देख रहा था। उसे जब वो दुकान में आया तो वो सोच नहीं पा रहा था कि वो क्या ख़रीदे, उसे कौन सी चीज़ ख़रीदनी चाहिए, इसके बारे में वो बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं था, क्योंकि वो अभी अभी बिल्कुल जेल से छूट करके आया था, तो उसके दिमाग में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस था, वो फ़ैसला नहीं कर पा रहा था, ठीक, कि उसे क्या ख़रीदना चाहिए। तो इस तरह से वो ऐसी चीज़ चाहता था जो उसे आज़ादी का टेस्ट दे, जो आज़ादी की फीलिंग कराए, वो ऐसी चीज़ वो ख़रीदना चाहता था।
ठीक है, तो उसकी जो नज़र है वो पड़ती है एक जोड़े फाख्ता के ऊपर, जिसे हम डव कहते हैं, उसके ऊपर पड़ती है। उसे मालूम था कि जो फाख्ता है वो आसमान में ऊंचाई पर उड़ना चाहते हैं, वो ऊंचे ऊंची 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 उड़ान करते हैं, तो इसलिए उसने वो फाख्ता खरीद लिया। इसलिए नहीं कि उसे उस पक्षी से बहुत प्रेम था, वो बहुत प्रेम करता था, ऐसा नहीं वो उसे वो पक्षी बहुत अच्छा लगता था, इसलिए नहीं, वो इसलिए कि ये उसे आज़ादी की एक फ़ीलिंग देगा, ठीक है, एक फ्रीडम की फीलिंग फीलिंग देगा, इसलिए वो उसको ख़रीद लेता है, ठीक है। और वो चाहता था कि वो इसे आज़ाद करके उसका आनंद ले, ठीक है, एक तरह से वो जैसे उस जीव को आज़ाद करके उसको मुक्त करके वो उसका आनंद लेना चाहता था। और वो उसकी जो डिज़ायर थी, ये जो फीलिंग थी इस तरह के आनंद लेने की और इस तरह के सुकून की अगर आप कह लें, तो वो इतनी तेज़ थी कि इसके लिए उसने अपना सारा धन लगा दिया। अब सारा धन सुनने में तो लगता है उसने बहुत सारा पैसा दे दिया होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। उसने इसके लिए दस साल जो कठिन मेहनत उसने की थी जेल में, जैसा भी मैंने आपको बताया कि वो जेल से छूट कर आया था, तो दस साल उसने कठिन परिश्रम किया था जेल में और उसने पाँच डॉलर कमाए थे। तो वो पाँच डॉलर कह लीजिए कि उसने दस साल की कमाई उन फाख्ताओं को, उन फाख्ताओं की आज़ादी के लिए वो कुर्बान कर देता है, ठीक है। तो फाख्ता ख़रीदने के बाद वो कुछ देर बात करता है मिस्टर पर्सल से। अब वो जब जाने लगता है तो वो उससे मिस्टर पर्सल बताते हैं कि इसको क्या खिलाना चाहिए इस फाख्ता को और इसको किस तरह का इसका रख रखाव कैसा करना चाहिए। लेकिन ये सारी बातें उस आदमी को कुछ मतलब इंटरेस्ट नहीं क्रिएट कर रहे थे, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। वो तो क्योंकि उस, उसको ये सब अच्छा नहीं लग रहा था। वो सोच रहा था कि मुझे तो इसको पालना तो है नहीं, तो मैं ये सारी चीज़ें जानकर करूँगा क्या। तो उसने बहुत ही थोड़ा सा घृणापूर्वक तरीके से कहता है वाह, और वो कहते हुए वहाँ दुकान से बाहर निकल जाता है। और वो इसलिए करता है कि क्योंकि उसे फाख्ता अपने पास रखना नहीं था, ठीक। और जैसे वो बाहर निकलता है वो उसे उस पिंजरे को खोल देता है और फाख्ता दोनों थे पेयर, वो आकाश में ऊंचाई पर उड़ जाते हैं, यानी उसे वो हाथों से फेंक करके उड़ा देता है आसमान में। तो मिस्टर पर्सल जब ये चीज़ देखते हैं तो उन्हें बहुत ही अजीब सा लगता है, उन्हें इतनी ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है, उन्हें अपमान महसूस होता है कि ये आदमी जिसने अपनी जीवन के दस साल की कमाई अपने इसमें लगा दिया, इस इनको आज़ाद करने में, और मैं हूँ कि मैं इन्हीं की कमाई खाता हूँ, इन्हीं की कैद से मेरी रोज़ी रोटी चलती है, मेरी मेरी ज़िंदगी चलती है। तो उन्हें बहुत ही अजीब फील होता है। तो ठीक है, तो इस तरह से हमने देखा ये पूरी समरी थी इस स्टोरी की। अब इसको हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करेंगे।
Mister Purcell owns a pet shop. Mister Purcell की एक पशु पक्षियों की दुकान है, ठीक है। पेट शॉप का मतलब क्या है? जहाँ पर पशु पक्षी बेचे जाते हैं उसको पेट शॉप कहते हैं। ओन्स का मतलब तो ऐसे होता है मालिक होना, वो एक पशु पक्षियों की दुकान के मालिक हैं। यहाँ पर हम कहेंगे कि वो एक पशु पक्षियों की दुकान चलाते हैं। There is a constant noise of screeching and twittering in the shop.
There is a constant noise, लगातार शोर होता रहता है। कांस्टेंट का मतलब क्या है? लगातार, नॉइस का मतलब शोर होता है। किसका शोर होता है? स्क्रीचिंग एंड ट्विटरिंग, चीखने का और चहचहाने का, ठीक है। स्क्रीचिंग का मतलब क्या है? चीखना, और ट्विटरिंग का मतलब क्या है? चिड़ियों की जो बोली होती है उसको हम ट्विटरिंग कहते हैं, चहचहाना। चिड़ियों के चहचहाने की और स्क्रीचिंग की आवाज़ लगातार होती रहती है। इन द शॉप, दुकान में, दुकान में लगातार चिड़ियों की चहचहाने की और स्क्रीचिंग की आवाज़ होती रहती है, शोर होता रहता है। बट लेकिन Mister Purcell is happily unaware of it. But लेकिन Mister Purcell is happily unaware, लेकिन मिस्टर पर्सल इसे खुशी खुशी नज़रअंदाज कर देते हैं, ठीक है। अनअवेयर का मतलब क्या होता है? अनजान। वो इससे खुशी खुशी अनजान हो जाते हैं। वन कोल्ड मॉर्निंग, एक ठंडी सुबह, अ स्ट्रेंज कस्टमर कॉल्स, एक विचित्र सा कस्टमर, विचित्र सा ग्राहक आता है। कॉल्स का मतलब यहाँ पर क्या है? पुकारता है, आवाज़ देता है, लेकिन यहाँ पर हम कहेंगे विजिट्स, ठीक, वो आता है उनकी दुकान में, एक अजीब सा कस्टमर उनकी दुकान में एक ठंडी सुबह आता है। चलिए आगे देखते हैं। Mister Purcell did not believe in ghost. Mister Purcell भूतों में विश्वास नहीं रखते थे। घोस्ट का मतलब क्या है? भूत, ठीक। डिड नॉट बिलीव, नहीं मानते थे, नहीं विश्वास रखते थे। मिस्टर पर्सल भूतों में विश्वास नहीं रखते थे। नेवरदलेस, नेवरदलेस का मतलब क्या है? इन स्पाइट ऑफ दैट, इसके बावजूद भी, ठीक, फिर भी। The man who bought the two doves, वो आदमी जिसने दो डव्स खरीदे, बॉट का मतलब क्या है? खरीदा, टू डव्स का मतलब, डव्स का मतलब जैसे मैंने आपको समरी में बताया फाख्ता, तो लेकिन यहाँ टू डव्स वो खरीदा, ठीक है, जिसने खरीदा। And his strange act immediately thereafter, और उसके तुरंत बाद, देयर आफ्टर किसके लिए यहाँ पर? उनके खरीदने के तुरंत बाद, इमीडिएटली का मतलब क्या है? तुरंत। स्ट्रेंज एक्ट, अजीब सी हरकत, स्ट्रेंज एक्ट का मतलब क्या है? उसकी अजीब सी हरकत। Left him with a distinct sense of uncanny, उन्हें एक अजीब सी सेंस ऑफ अनकैनी, एक अजीब सी स्थिति में उन्हें वो छोड़ जाता है। वो आदमी जो आता है उनके दुकान से दो डव खरीदता है और उसके बाद, उसके खरीदने के बाद जो उसकी हरकत होती है, इससे मिस्टर पर्सल बहुत ही डिस्टिंक्ट का मतलब होता है clear, distinct sense of uncanny, एक अजीब सा साफ दिखने वाले विचित्र से एहसास में, फीलिंग में वो चले जाते हैं, ठीक। वो आदमी जो खरीदता है दो डव, वो कुछ ऐसी हरकत करता है उसको खरीदने के बाद कि वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं मिस्टर पर्सल। चलिए आगे देखते हैं। एज दो, यद्यपि, बिहाइंड हिज डिपार्टेड कस्टमर, यद्यपि उस जाने वाले कस्टमर के बाद, डिपार्टेड का मतलब क्या हुआ? लीविंग, जो चला गया, ठीक। उसके बाद बिहाइंड का मतलब यहाँ पर क्या है? उसके बाद there had lingered the musty smell of an abandoned haunted house. उनको क्या हुआ? There had lingered a musty smell, एक लिंगर्ड का मतलब लगातार बनी रही, ठीक है, लगातार बनने वाली। मस्टी का मतलब जिसमें हल्की हल्की सी महक आती है, अगर बहुत दिन तक किसी कमरे में कोई जाए ना और वहाँ पर थोड़ा सा अगर डंप है, थोड़ा सा गीलापन रहे, तो वहाँ पे जो महक आती है उसे मस्टी कहते हैं। तो एक अजीब सी महक वहाँ पर बनी रही। Of an abandoned haunted house, एक अबेंडन का मतलब जिसका इस्तेमाल ना किया जाता हो, ऐसा कोई घर जिसका इस्तेमाल ना किया जाता हो, और हॉन्टेड का मतलब भूतहा घर। तो उनके जाने के बाद एक अजीब सी महक उस घर में ऐसा लगा, दुकान में उनके आने लगी। उस कस्टमर के जाने के बाद उनको अजीब सी महक उनके उस दुकान में आने लगी। ठीक, हम इसको ऐसे समझ सकते हैं। उन्हें ये लगने लगा कि कहीं कोई भूत तो नहीं था जो भी आया और चला गया। तो हमने यहाँ तक देखा कि मिस्टर पर्सल पशु पक्षियों की दुकान चलाते हैं। एक दिन वहाँ एक अजीब सा कस्टमर आता है, वो दो फाख्ता ख़रीदता है और दुकान से निकलने के तुरंत ही बाद वो अजीब सी हरकत करता है जिससे मिस्टर पर्सल परेशान हो जाते हैं और उन्हें उनकी दुकान जो है वो वो भूतही लगने लगती है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। Mister Purcell was small fussy man. Mister Purcell छोटे कद के और बहुत फसी मैन थे। फसी का मतलब होता है जो छोटी छोटी बातों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देता है, उसे बोलते हैं फसी। ठीक है, तो वो बहुत फसी किस्म के आदमी थे। Red cheeks and a tight melon stomach, और उनका क्या था, उनके गाल लाल थे। रेड चीक्स एंड टाइट और एक बिल्कुल कसा हुआ मेलन स्टमक, और उनकी तोंद निकली हुई थी। मेलन स्टमक का मतलब क्या है, तोंद, पेट निकला हुआ, ठीक है, टाइट उनका पेट निकला हुआ था। Large glasses magnified his eyes so as to give him the appearance of a wise and genial owl. वो कहते हैं आगे क्या कि लार्ज ग्लासेस जो बड़े बड़े चश्मे हैं, उनके बड़े चश्मे हैं, मैग्नीफाइड हिज आइज़, उनकी आंखों को और बड़ा कर देते हैं। मैग्नीफाइड का मतलब क्या है, मेक बिगर, बड़ा बना देना, उनकी आंखों को और बड़ा दिखा देता है। सो एज, जिससे, to give him the appearance, जिससे वो नज़र आते हैं। अपीयरेंस का मतलब यहाँ पर क्या है, नज़र आना, वो प्रकट वो दिखाई देते हैं। Of a wise and genial owl, एक समझदार, बुद्धिमान और एक जीनियल आउल की तरह वो नज़र आते हैं। जीनियल का मतलब होता है चीयरफुल, हमेशा खुश रहने वाला आदमी, ठीक। जीनियल का मतलब होता है चीयरफुल, वो खुश मिजाज और बुद्धिमान आदमी नज़र आते हैं उस चश्मे की वजह से। He own a pet shop, उनकी एक पेट शॉप है, उनकी एक पशु पक्षियों की दुकान है। He sold cats and dogs and monkeys, वो वहाँ पर बिल्लियाँ बेचते हैं, कुत्ते बेचते हैं और बंदर बेचते हैं। वहाँ पर वो बंदर, कुत्ते, बिल्लियाँ बेचते हैं। He dealt in fish food and bird seed, और वो वहाँ पर मछली का खाना भी बेचते हैं। ही डेल्ट का मतलब वो डील करते हैं, यानी वो उसमें भी लेन देन करते हैं। फ़िश फूड मछली के खाने में, एंड बर्ड सीड और चिड़िया के दानों को भी वो बेचते हैं। Prescribe remedies for ailing canaries, और जो बीमार, एलिंग का मतलब क्या है, बीमार कैनरीज पक्षी का नाम है, तो वो रेमेडीज़, वो इलाज भी देते हैं, इलाज भी करते हैं जो बीमार कैनरीज होते हैं। And displayed on his shelves long rows of ornated and gilded cages, और उनकी दुकान में एंड डिस्प्लेड और नज़र आता है चारों तरफ। डिस्प्ले में का मतलब यहाँ पर क्या है, जो दुकान में जो भी चीज़ें रखी हो नज़र आए उसे डिस्प्ले बोलते हैं। वो डिस्प्ले होती है, दिखाई देती है सर क्या उनके शेल्फ पर, उनकी जो अलमारियाँ हैं उस पर नज़र आती हैं क्या, लॉन्ग रोज़ ऑफ लंबी लाइन होती है ऑर्नेट एंड गिल्डेड केजेस की, ठीक है, सजे हुए और सोने के रंग के पिंजरे वहाँ नज़र आते हैं। ऑर्नेट का मतलब क्या है, डेकोरेटेड, ठीक है, इस तरह से उनकी दुकान का ये लोकेशन है। He consider himself something of a professional man. He consider himself, वो अपने आप को मानते थे, ठीक, वो अपने आप को क्या मानते हैं, something of a professional man, कुछ बिल्कुल पेशेवर आदमी की तरह वो अपने आप को समझते हैं, वो अपने आप को मानते थे, ठीक। A constant stir of movement pervaded his shop. Constant stir of movement लगातार चहल पहल, स्टायर ऑफ मूवमेंट का मतलब क्या है, लगातार चहल पहल। कांस्टेंट का मतलब लगातार, लगातार चहल पहल। परवेडेड का मतलब फैली हुई थी, यानी वहाँ हर तरफ दिखाई दे रही थी। हिज शॉप, उनकी दुकान में लगातार चहल पहल दिखाई दे रही थी। विस्पर ट्विटर्स, वहाँ पर धीमी आवाज़ में, विस्पर्ड का मतलब होता है स्पीक इन लो वॉइस, धीमी आवाज़ में बोलते हुए। ट्विटरिंग, ट्विटर्स, वहाँ पर चिड़ियों की चहचहाने की आवाज़। स्लाई रसलिंग, और वहाँ पर स्लाई रसलिंग, वहाँ पर स्लाई रसलिंग, स्लाई का मतलब होता है धीमी दबी हुई आवाज़ में, जो रसलिंग का मतलब सरसराहट, यानी किसी चीज़ के आने की, किसी चीज़ के जाने की आवाज़। स्क्वील्स, वहाँ पर चीखने की आवाज़। चीप्स का मतलब जो चूज़े बोलते हैं उनकी आवाज़ को चीपिंग कहते हैं। एंड सडन क्विक्स, और अचानक चीखने की आवाज़, वहाँ पर उनकी दुकान में लगातार इस तरह की आवाज़ें आती रहती थीं, ठीक। Small feet scampered in frantic circles, small feet मतलब छोटे छोटे पाँव, स्कैम्पर्ड वो कूदते नज़र आते थे। स्कैम्पर्ड का मतलब क्या होता है, हॉपिंग, थोड़ा सा कूदते हुए नज़र आते थे। इन फ्रेंटिक सर्कल्स, वो जो सर्कल्स बने थे, मान लीजिए जो पिंजड़ा है, हम ये कहेंगे सर्कल्स को उसका पिंजरा कहेंगे, तो इसी में वो घूमते हुए सर्कल बनाते हुए बहुत ही बेचैन से, फ्रेनेटिक का मतलब है बेचैन, बहुत पागल जैसा व्यवहार करने वाला, तो उसमें ये इस तरह से मान लीजिए अगर कोई चूहा बंद है उसमें, तो वो बहुत तेज़ी से गोल गोल उसी में घूमता है, ठीक। तो ये उसके लिए है ये सारी चीज़ें। चलिए आगे देखते हैं। और वहाँ पर कैसे पशु पक्षी व्यवहार करते थे। फ्राइटिंग, वो घबराए हुए रहते थे। बिविल्डर्ड, बिल्कुल व्याकुल से। ब्लाइंडली सीकिंग, और वो अंधे में टटोलते हुए। ब्लाइंडली सीकिंग का मतलब क्या है, बिना कुछ जाने समझे टटोलना। ब्लाइंडली का मतलब तो ऐसे होता है अंधा, ठीक है, अंधे रूप से जिसको दिखाई ना दे और उस ढूंढने की कुछ प्रयास करे, उसको बोल सकते हैं कि ब्लाइंडली सीकिंग। लेकिन यहाँ पर क्या है कि वो इधर उधर भटकते हुए परेशान नज़र आ रहे थे सारे पशु पक्षी। Across the shelves pulsed this endless flicker of life, और अक्रॉस द शेल्फ, और पूरे शेल्फ में, पूरी अलमारियों में, उधर जहाँ पर पिंजरे रखे हुए थे, pulsed this endless flicker of life, और जो जीवन की जो गति थी वो लगातार चलती हुई नज़र आ रही थी। फ्लिकर ऑफ लाइफ का मतलब क्या है यहाँ पर, जीवन की गति। एंडलेस का मतलब जो समाप्त ना हो, कभी समाप्त ना होने वाली जीवन की गति लगातार वहाँ पर चलती हुई नज़र आ रही थी। पल्स का मतलब यहाँ पर क्या है, मूव्ड, ठीक है, वो वहाँ पर हर वक्त हर जगह वहाँ पर चलती हुई नज़र आ रही थी, ठीक, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं।
बट लेकिन the customers who came in said, लेकिन जो कस्टमर आया उसने कहा, आरंट दे क्यूट, क्या ये अच्छे नहीं हैं, क्या ये सुंदर नहीं हैं? Look at that little cage, उस छोटे पिंजरे को देखो। दे आर स्वीट, वो कितने अच्छे हैं। And Mister Purcell himself would smile and briskly rub his hands and emphatically shake his head. अब वो क्या करते, जो भी कस्टमर वहाँ पर आता वो उनकी बेचैनियों को, उनकी परेशानियों को ना देखते हुए वो ये कहता कि आरंट दे क्यूट, क्या वो उतने अच्छे नहीं हैं, इतने सुंदर नहीं नज़र आ रहे हैं, ज़रा उस वाले छोटे पिंजरे को देखो, वो कितना अच्छा नज़र आ रहा है, कितना मधुर नज़र आ रहा है। तो मिस्टर पर्सल क्या कहता, Mister Purcell himself would smile, वो अपने आप में ही मुस्कुराते, वो भी अपने आप में मुस्कुराते। And briskly rub his hands, और वो तेज़ी से, ब्रिस्कली का मतलब क्या है, ज़ोर से, तेज़ी से अपने हाथ को वो रब करते, अपने हाथ को हाथ से रगड़ते। And emphatically shake his head, और ज़ोर से अपने सिर को हिलाते, कहते हाँ हाँ। एम्फेटिकली का मतलब यहाँ पर क्या है, ज़ोर देते हुए वो सिर हिलाते, ठीक है। शेक हिज हेड, अपने सिर को वो हिलाते, ठीक है। तो इसमें हमने देखा कि दुकान में हमेशा कुछ शोर रहता है, ठीक है। यह शोर दुकान में रहने वाले विभिन्न जानवरों से होता है, ठीक है। हर तरफ वहाँ जीवन की जो थिरकन वो मालूम पड़ती थी। पिंजरे में जो बंद जीवन था, मिस्टर पर्सल के ग्राहक जो आते थे उसमें उनको परेशानी नहीं होती थी। वे जो कैद जानवर थे वो उसकी तारीफ़ करते, उनको सुंदर बताते, ठीक। और इसी में जब वो उसे अच्छा बताते उसके कस्टमर जानवरों को, तो इसी में मिस्टर पर्सल भी हाँ में हाँ मिलाते और वो भी खूब खुश होकर के सिर हिलाते, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। ईच मॉर्निंग, हर सुबह, when the routine of opening his shop was completed, जब उनका एक रूटीन कंप्लीट हो गया, रूटीन का मतलब जो रेगुलर टास्क होता है डेली बेसिस का, उसको हम रूटीन कहते हैं। जब उनका रूटीन टास्क दुकान खोलने का पूरा हो गया, was completed, it was proprietor's custom to perch on the high stool. ये जो प्रोपराइटर, जो मालिक, प्रोपराइटर्स का मतलब क्या होता है, मालिक का एक रिवाज हो गया, एक उसकी आदत हो जाती है। कस्टम का मतलब है यहाँ पर हैबिट कह सकते हैं, जो दुकानदार है उस टू पर्च, पर्च का मतलब होता है बैठना, टू सिट, ऐसे पक्षियों के बैठने को भी पर्च बोलते हैं। तो वो बैठने की, to perch on high stool, high एक ऊंचे स्टूल पर बैठना एक रिवाज सा हो जाता है। सारी दुकान का काम ख़त्म करने के बाद जब खोलने वाला, जब दुकान खुल गई तो वहाँ पर जा कर के जो मालिक होता है वो एक ऊंची स्टूल पर बैठ जाता है। बिहाइंड द काउंटर, काउंटर के पीछे। अनफोल्ड हिज मॉर्निंग पेपर, और वो खोलता है जो सुबह का पेपर होता है उसको। And digest the day's news, और हज़म कर जाता है जो दिन की सारी खबर होती है उसको वो हज़म कर जाता है, ठीक। As he read he would smirk, जैसे जैसे वो पढ़ते, एज ही रीड का मतलब जैसे जैसे वो न्यूज़पेपर पढ़ते, ही वुड स्मर्क, वो अजीब सी मजाक उड़ाने वाली मुस्कुराहट मुस्कुराते। स्मर्क का मीनिंग अभी हमने देखिए जो पिछली वाली वीडियो थी died and the cat and the tree, उसमें जो कैट रहती है वो स्माइलिंग एंड स्मर्किंग रहता है, तो वही ये स्मर्क है। अगर आप वोकेबलरी सही से पढ़ते हैं, जो
लेसन में पढ़ाया जाता है आपको, तो आपको बार-बार वही चीज़ें रिपीट होती हैं, तो इससे आपको हमेशा उसे रटना नहीं पड़ेगा और वो आपके हमेशा ध्यान में रहेगी। इसीलिए ध्यान से अगर आप पढ़ेंगे, एक एक वीडियो स्किप नहीं करेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे, डिटेल से पढ़ेंगे, तो आपको इसमें फ़ायदा होगा। इसीलिए ये वीडियो इतनी मेहनत से और डिटेल से बनाई जाती है, जिससे आप अच्छे से अंग्रेज़ी सीख सकें और कहानी को अच्छे से समझ सकें। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। ही वुड स्मर्क, वो तिरस्कारपूर्ण हंसी हंसते। फ्रॉन, अपने भावों को सिकोड़ते। फ्रॉन का मतलब होता है नाराज़गी से अपने भाव को सिकोड़ना। रिफ्लेक्टिवली पर्स हिज लिप्स, और वो अपने होठों को भी दबाते। पर्स हिज लिप्स का मतलब क्या है? वो अपने होठों को दबाते, ठीक है। रिफ्लेक्टिव पर्स हिज लिप्स का मतलब क्या है? विचारपूर्ण मुद्रा में। रिफ्लेक्टिवली का मतलब क्या है? सोचते हुए वो अपने होठों को दबाते। नोइंगली लिफ्ट हिज आईब्रोज, और जानते हुए, जानबूझ करके, नोइंगली का मतलब क्या है? जानबूझ करके, लिफ्ट हिज आईब्रोज, अपने भाव को उठाते। नॉड इन ग्रेव एग्रीमेंट, और वो बहुत ही गंभीर स्वीकृति के साथ अपने सिर को हिलाते। ग्रेव का मतलब यहाँ का क्या है? गंभीर रूप से, ठीक। एग्रीमेंट का मतलब सहमति से। कोई खबर वो पढ़ते जो उन्हें अच्छी लगती कि हाँ ऐसा होता है, तो उसमें अपना वो सिर हिला करके गंभीर सहमति देते। ही रीड एवरीथिंग, वो सब पढ़ जाते, ठीक है, वो सब कुछ पढ़ जाते। Even advice to the lovelorn, और यहाँ तक कि वो जो लवलॉन है, जो, जो प्रेम में फंसे लोग होते हैं, लवलॉन का मतलब क्या है? जो प्रेम में फंसे लोग हैं उनके लिए जो सलाह होती है वो। And detail columns of advertisements, और वो जो डिटेल कॉलम्स होती थी प्रचार की, ठीक है, एडवर्टीजमेंट्स की, उसको भी वो बहुत अच्छे से पढ़ लिया करते थे, ठीक। It was a rough day, ये एक रफ डे था, ये बहुत अच्छा स्मूथ डे नहीं था। A strong wind blew against the high plate glass windows, और एक तेज़ हवा, स्ट्रॉन्ग विंड का मतलब क्या है? तेज़ हवा, ब्लू बही, against the high plate glass window, जो ऊंची खिड़की थी उसके शीशे से होती हुई एक तेज़ हवा बही, आके हवा टकराई। Smoke fill the wintry city, और स्मोक यानी जो कोहरा, यहाँ पर स्मोक को हम कहेंगे, धुआं नहीं कहेंगे, या हम यहाँ कहेंगे फॉग, ठीक है। फिल्म द विंटरी सिटी, जो ठंडियों का मौसम उस शहर में था उसको वो फिल्म्ड कर लेता है, उसको वो कवर कर लेता है, वो साफ नज़र नहीं आता है, उसकी वजह से पूरे शहर को वो धुंधला कर देता है। एंड द और and the air was grey with a thick frost, और मोटे ओलों से वो हवा बिल्कुल ग्रे हो गई थी, यानी ठंड बहुत पड़ रही थी। Having completed his usual task, अपने सामान्य काम को पूरा कर लेने के बाद, यूजुअल टास्क का मतलब क्या है? सामान्य कार्य। हैविंग कंप्लीटेड कर लेने के बाद, Mister Purcell again mounted high stool, वो उस पर चढ़ गए, ठीक, उस पर चढ़ गए। And unfolded his morning paper, और उन्होंने अपने सुबह के पेपर को खोला।
He adjusted his glasses, उन्होंने अपने चश्मे को सही किया। एडजस्टेड का मतलब यहाँ पर क्या है, सही किया। And glanced at the day's headlines, और उन्होंने जो हेडलाइंस थी उस पर उन्होंने नज़र फेरनी शुरू की। ग्लांस का मतलब क्या है, नज़र फेरना, देखना। Chirping and squeaking and mewing vibrated all around him. चहचहाना, चर्पिंग का मतलब भी क्या है, चहचहाना, ट्विटरिंग जिसे हम कहते हैं। स्क्वीकिंग चीखने चिल्लाने की आवाज़ें, एंड मूविंग और बिल्ली के बोलने की आवाज़ें, वाइब्रेटेड ऑल अराउंड हिम, उनके चारों ओर वो वाइब्रेट कर रही थी, वहाँ पर वो ध्वनि चारों तरफ घूम रही थी। येट फिर भी Mister Purcell heard it no more than he would have heard the monotonous ticking of a familiar clock. तो Mister Purcell heard it no more than, Mister Purcell ने इसे उससे कम तो नहीं सुना होगा जो एक मोनोटोनस टोन है उनकी फैमिलियर क्लॉक की, उनकी परिचित घड़ी की जो टिकिंग का साउंड है, उससे ज़्यादा उन्होंने इसे तो नहीं सुना होगा। कहने का मतलब ये है कि उनके बगल में जो घड़ी थी उसकी टिक टिक और इन सारी चीज़ों का, ये स्क्वीकिंग, चर्पिंग, ये सब भी उनके जीवन का एक डेली रूटीन्स का एक हिस्सा हो गया था। ठीक है, इससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। जैसे मोनोटोनस का मतलब क्या होता है, जो एक ही ध्वनि एक ही तरह की धुन में, जो जैसे घड़ी की टिक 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 टिक, वो एक ही तरह का साउंड बार बार उसमें से निकलता है, उसी तरह से मोनोटोनस, और ये उबाऊ भी हम इसको कहते हैं। तो उन्हें कोई भी उबाहट नहीं लगती थी, ना ही चर्पिंग और स्क्वीकिंग और म्यूविंग से, और ना ही उस उनके फैमिलियर क्लॉक से, वो उसमें बिल्कुल एडजस्ट हो गए थे। There was a bell over the door that jingled whenever a customer entered. There was a bell, एक घंटी थी, ओवर द डोर दरवाजे के ऊपर, दैट जिंगल जो बजती थी, व्हेन एवर कस्टमर एंटर्ड, जब भी कोई कस्टमर अंदर आता था तब ये बजती थी। व्हेन एवर का मतलब क्या है, जब भी, कस्टमर का मतलब ग्राहक, एंटर्ड का मतलब प्रवेश करता था, जब भी उनके दुकान में कोई कस्टमर प्रवेश करता था तो वो बेल, वो घंटी बजती थी। दिस मॉर्निंग, इस सुबह, however for the first time, लेकिन पहली बार, हाउ एवर का मतलब यहाँ पर क्या है, बट, लेकिन फॉर द फर्स्ट टाइम पहली बार, Mister Purcell could recall, Mister Purcell याद कर सकते हैं, इट फेल टू रिंग, ये बजने में असफल हो गई, यानी ये बजी नहीं। पहली बार याद करते हैं मिस्टर पर्सल की आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि ये घंटी बजी ना हो किसी कस्टमर के आने पर, लेकिन ये पहली बार ऐसा हुआ है कि ये घंटी किसी कस्टमर के आने पर नहीं बजी। Simply he glanced up, simply का मतलब क्या है, ओनली, ठीक है, यहाँ पर क्या है सिंपली का मतलब ओनली। ही ग्लांस्ड अप, उन्होंने ऊपर देखा, and there was the stranger, वहाँ पर एक अजनबी था। स्ट्रेंजर का मतलब क्या है, अजनबी, एक अजनबी था। Standing just inside the door, जो बिल्कुल एकदम दरवाजे के अंदर खड़ा था, एंटर करने के बाद वो दरवाजे के पास खड़ा हो गया।
एज इफ़ मानो, एज इफ़ का मतलब क्या है, मानो he had materialise out of thin air, कि वो इस पतली हवा से, इस हवा से वो कहीं से प्रकट हो गया हो। मटीरियलाइज का मतलब क्या है, प्रकट होना, ठीक है, वो कहीं से आ गया है, क्योंकि जब भी कोई कस्टमर आता था तो वो घंटी बजती थी और वो घंटी बजी नहीं तो मिस्टर पर्सल को लगा कि वो कहीं से हवा में वो प्रकट हो गया। ठीक, चलिए आगे देखते हैं।
The shopkeeper slid off his stool, दुकानदार ने, शॉपकीपर ने यानी मिस्टर पर्सल ने अपना स्टूल खिसकाया। ठीक है, स्लिड ऑफ का मतलब क्या है, खिसकाना, हिज स्टूल, अपना स्टूल उन्होंने खिसकाया। फ्रॉम द फर्स्ट इंस्टेंट, पहले क्षण में, पहली बार में, ही न्यू इंस्टिंक्टिवली, वो अंतःकरण की आवाज़ से जान गए। इंस्टिंक्टिवली का मतलब क्या है, जो अपने मन की आवाज़ है, जैसे इंस्टिंक्ट से बना है इंस्टिंक्टिवली। इंस्टिंक्ट का मतलब होता है प्रवृत्ति, जो नेचुरल आदत होती है किसी भी जीव की, उसे इंस्टिंक्ट कहते हैं। तो वो अपनी इस अंतःकरण की आवाज़ से, अपनी नेचुरल कैपेसिटी से वो जान जाते हैं। अनरीजनेबली, बिना किसी कारण के। अनरीजनेबली का मतलब क्या है, बिना किसी कारण के। दैट मैन हेटेड हिम, वो आदमी उनसे नफरत करता है। बट लेकिन, आउट ऑफ हैबिट, लेकिन आदत से मजबूर, आदत की वजह से, he rubbed his hands briskly together, उन्होंने अपना हाथ ज़ोर से साथ में रगड़ा। ठीक है, ब्रिस्कली का मतलब ज़ोर से, रब्ड का मतलब रगड़ा, जैसे मैंने आपको ऊपर पहले बताया है। स्माइल एंड नॉडेड, मुस्कुराए और उन्होंने सहमति से सर हिला करके कहा। गुड मॉर्निंग ही बीम्ड, वो मुस्कुरा कर बोले। बीम्ड का मतलब यहाँ पर क्या है, स्माइल। ठीक है, वो मुस्कुरा कर बोले, good morning, what can I do for you, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ, वो मुस्कुरा कर के बोलते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए कॉम्प्रिहेंशन चेक आ गया है। इस चैप्टर का ये फर्स्ट पार्ट की वीडियो ख़त्म होती है, अगले पार्ट में फिर मिलेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.